हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Basti का सेकंड पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने फर्स्ट पार्ट चेकआउट नहीं किया है तो सबसे पहले वो देख लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें मैंने first to five chapters discuss करे हैं, यहाँ पे हम देखेंगे six to eleven chapters. So without wasting much of your time let's start the video. Chapter six में बात की गई है जाकिर के फ्रेंड सुरेंद्र की, जो कि उन्हें लेटर लिखते हैं। दो साल तक जाकिर का उनसे कोई कांटेक्ट नहीं रहता, लेकिन बाद में जब वो लेटर लिखते हैं सुरेंद्र, तो वो बताते हैं कि वो एक रेडियो स्टेशन में काम करने लगे, जहाँ पे उन्हें एक लड़की भी मिली है जो कि wheat coloured complexion, delicate features और रिजर्व से नेचर की है। जो उनके फ्रेंड हैं वो उनकी सिंप्लिसिटी और सैडनेस के थ्रू उनसे मतलब ऐसा स्टार्ट कर देते हैं कॉन्वर्सेशन, उन्हें वो काफ़ी अच्छी लगती है कि मतलब कितनी अच्छी लड़की है। तब उनको पता लगता है कि ये जो लड़की है वो अकेली रहती है इंडिया में, इनकी पूरी फैमिली ढाका शिफ्ट हो गई है। आगे चलकर सुरेंद्र को ये भी पता लगता है कि ये जो लड़की है वो रूपनगर से है और ये वही लड़की है शबीरा, जिसके बारे में जाकिर ने उन्हें बताया था। शबीरा का पूरा परिवार पाकिस्तान और ढाका शिफ्ट हो चुका है, सिर्फ वो ही इंडिया में बची है। जाकिर काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं ये सब देख के कि आखिर क्यों शबीरा ने इंडिया में रुकने का फैसला लिया होगा। कुछ लोगों का तो अटैचमेंट था अपनी प्रॉपर्टी के लिए, कुछ का ग्रेव्स के लिए, लेकिन शबीरा का क्या एक मोटिवेटिंग फैक्टर रहा होगा जो उसे रोकता है इंडिया के अंदर। फिर वो अपनी कॉम्प्लेक्स फीलिंग्स के बारे में भी सोचते हैं कि वो कितना कॉम्प्लेक्स था उनका फीलिंग शबीरा के लिए। जैसे जैसे उन्होंने टाइम स्पेंड किया उसके साथ तो वो उसकी तरफ खींचते ही चले गए थे। लेकिन बाद में जब एक और लेटर आता है सुरेंद्र की तरफ से तो जाकिर और परेशान हो जाता है, क्योंकि सुरेंद्र उनको बोलते हैं कि तुम ऐसा दिल्ली आ जाओ और उससे मिलो कि ये लड़की इतना दुखी है और सारी चीज़ें अब बूढ़ी हो रही, मतलब लोग अब वो पेन है जो वो बढ़ता ही जा रहा है and you should come and visit her. इतने में जाकिर की मदर भी आ जाती हैं और वो देखती हैं उस लेटर को, तो पूछती हैं जाकिर से कि भाई ये लेटर कहाँ से आया है। तो उन्होंने बताया कि इसे सुरेंद्र ने भेजा है इंडिया से। वो याद करती है, हाँ सुरेंद्र तुम्हारा जो दोस्त होता था। तो पूछती हैं, हाँ इंडिया से तो आ जाते हैं लेटर, पर ढाका से कोई खबर नहीं आई है। फिर जो जाकिर हैं वो पूछते हैं अपने रिलेटिव्स के बारे में जो कि रूपनगर में थे। स्पेसिफिकली वो मेंशन करते हैं शबीरा को। तो उनकी मदर बहुत गुस्सा हो जाती है कि शबीरा वो इतनी सेल्फ विल्ड लड़की, जब सारा परिवार ढाका और पाकिस्तान आ रहा था तो उसको अकेले क्या रुकने की ज़रूरत थी। तो पूरा गुस्सा हो जाती है उनकी मदर कि वो तो अपनी अपनी चलाती है, वो किसी की नहीं सुनती। तो जो जाकिर है वो पूछता है कि क्या मैं ऐसा रूपनगर जा सकता हूँ। तो उसकी मम्मी बोलती पागल हो क्या तुम, जब कोई है ही नहीं रूपनगर में तो तुम किससे मिलने जाओगे। तो बहुत ही एक अलग सा इन्वायरमेंट बन जाता है उनके घर में, पूरा आर्ग्यूमेंट्स वाला, कि आखिर क्या ही करने जाना है उस जगह पे जहाँ पे हमारा कोई नॉन है ही नहीं अब। फिर आता है चैप्टर सेवन, जहाँ पर जाकिर अपने partition की मेमोरीज को रिफ्लेक्ट करता है कि कैसा उनका एक्सपीरियंस रहा पूरे partition के दौर पे।
उनको उनके जो एक दोस्त थे रोशन लाल, उनकी मेमोरीज बहुत हॉन्ट करती हैं, जिनको वॉयलेंस के दौरान मार दिया गया था। फिर वो सारे चेंजेस को याद करते हैं कि जो पूरा सिटी है, जो पूरा एक देश है, वो कितना चेंज हो गया, कितने हिंदू टेम्पल्स को ऐसा पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया गया और सिटी का पूरा आर्किटेक्चर चेंज हो चुका है। मुस्लिम्स आ रहे हैं, हिंदूज जा रहे हैं, पूरे शहर का एक नक्शा है ना जो उलट पुलट हो चुका है और partition ने पूरी काया पलट करके रख दी सिटी की। फिर जाकर याद करते हैं कि उनके परिवार का कैसा एक्सपीरियंस रहा है partition के दौर पे। उनके फादर को अपने एंसेस्ट्रल होम को छोड़ना पड़ा और बाद में उस ज़मीन को भी बेचना पड़ा। वो एक छोटे से घर में आके रह रहे हैं अपने मुस्लिम नेबरहुड में। उनकी मदर ने अपने सारे पोजीशंस को छोड़ा, सारा जो एक होता है ना इंसान का अट्रैक्शन और एक अफेक्शन अपनी चीज़ों के लिए, वो सारी चीज़ें उनको त्यागनी पड़ी। एंड जाकिर है जो फिर बाद में नोटिस करते हैं कि बाहर से उन्हें कुछ गोलियों की आवाज़ आ रही है, जिसका मतलब है कि फिर से वॉयलेंस और क्योस फैल चुका है पूरे शहर में। तो जो चैप्टर सेवन है Basti का, वो एक्सप्लोर करता है जो ऑनगोइंग इम्पैक्ट है partition का जाकिर और उनकी कम्युनिटी के ऊपर, कि कितना लास्टिंग ट्रॉमा है उस चीज़ का और अभी तक भी वो चीज़ें चल रही हैं, जो कि सेंस ऑफ लॉस और डिसओरिएंटेशन है, क्योंकि लोग उस चीज़ को नहीं भुला पा रहे हैं कि एक उनका घर होता था, उनके कितने पोजेशंस थे, उनका नेबरहुड जहाँ पे वो इतना हार्मनी में रहते थे, लेकिन अब सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। यही बात बताई गई है चैप्टर एट्थ में कि जो जाकिर है वो अपने फ्रेंड रियाज के साथ एक पार्क में बैठा होता है लाहौर के अंदर और पॉलिटिकल सिचुएशन को वो डिस्कस करते हैं कि कितना अनसर्टेन और टेंस सा माहौल है पाकिस्तान में। जाकिर बहुत ही वरिड रहता है कि कहीं मार्शल लॉ को इम्पोज ना कर दिया जाए। फिर बाद में उनका जो स्टोरी है वो शिफ्ट हो जाता है to a man named Qayyum. ये एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं जिनको अरेस्ट कर लिया गया है सरकार के खिलाफ बोलने की वजह से। तो इनका जो एक एक्सपीरियंस है प्रिजन के अंदर उसको डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है कि ना तो सिर्फ उनको फिजिकल बल्कि साइकोलॉजिकली भी टॉर्चर किया गया है, ताकि वो क्या करे, अपने जो सारे थॉट्स हैं एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के वो छोड़ दे और जो भी चल रहा है बस उसको एक्सेप्ट कर ले। चैप्टर एट एंड होता है with Qayyum still in prison और अब उसका जो होपलेसनेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था। लेकिन एक दिन उसे सपना आता है कि उसे रिलीज़ कर दिया गया और वो अपनी फैमिली से दोबारा मिल पा रहा है, लेकिन उसे पता था ये सिचुएशन जल्दी ही आने नहीं वाला है और रियलिटी में तो ये होना नामुमकिन सा ही उसे लग रहा था। So through the character of Qayyum जो नोवेल है वो अथॉरिटेरियन जो रजीम्स हैं उनका ब्रूटैलिटी और इनजस्टिस जो है वो रिप्रेजेंट करता है कि कैसे अगर आप सरकार के खिलाफ बोलोगे तो फिर आपके साथ उल्टा ही होगा कुछ। चैप्टर नाइन में बताया गया है कि जो ख्वाजा साहिब हैं, वो अपने बेटे करामत को ढूंढ रहे होते हैं। तभी एक जो आदमी रहता है सियालकोट से उन्हें बताता है कि करामत बैंकॉक में है। ख्वाजा साहिब बहुत ही होपफुल हो जाते हैं अपने बेटे को लेके और सोचते हैं कि अब उन्हें और भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगा और जल्दी ही उनका बेटा भी मिल जाएगा उन्हें। इसी खबर को वो मौलाना साहिब को डिस्कस करते हैं कि सर ऐसा ऐसा मुझे खबर मिला है। तो मौलाना साहब का बहुत ज़्यादा बिलीव होता है प्रेयर्स के ऊपर। तो बोलते हैं कि हाँ आप अल्लाह पे ऐसा विश्वास रखिए और जो भगवान है आपका जल्दी से सुनेंगे और आपकी सारी प्रेयर्स को सुन के आपका बेटा जल्दी ही वापस आ जाएगा। इतने में जो अम्मी होती है ख्वाजा साहिब की वाइफ, वो भी कॉन्वर्सेशन को ज्वाइन कर लेती है और बहुत ही टेंशन में होती है अपने बेटे को लेके। तो जो अम्मी है वो सजेस्ट करती हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए, शबीरा को लेटर लिखना चाहिए इंडिया में, ताकि वो कुछ न्यूज़ मिले तो करामत की वो बता दें। लेकिन जाकिर बोलते हैं कि जो पाकिस्तान से मेल सर्विस है इंडिया का वो तो बंद है, आप कैसे भेज पाएंगे लेटर। तो अम्मी उनको बोलती है कि आप क्या करिए, लंदन किसी फ्रेंड को भेज दीजिए लेटर जो कि फॉरवर्ड कर देगा इंडिया में, क्योंकि इसी तरीके से वो सारे अपने लेटर भेज पा रहे थे, अब डायरेक्टली पाकिस्तान से इंडिया नहीं भेज सकते थे। जाकिर इस जो थॉट है उसको कंसल्ट करता है अपने फ्रेंड इरफान के साथ। तो फिर वो अपने इस आइडिया के बारे में सोचता है कि यार वो कितने साल के बाद शबीरा को लेटर लिखने वाला है और कितना डिस्टेंस आ गया है दोनों के अंदर। फिर आता है चैप्टर टेन, जहाँ पे जाकिर एक्सप्लेन करते हैं इस शिराज के सीन को कि उनके सारे फ्रेंड्स वापस आ गए हैं, लेकिन जो बाहर स्ट्रीट है उसमें बहुत ज़्यादा क्योस फैला हुआ है। फिर वो इंस्टेंस जब अब्बा जान अम्मी जान को कीज थमाते हैं और इस होप में मतलब ऐसा पूरा दिखाया गया है कि पूरा चेंजेस आ जाते हैं सोसाइटी के अंदर, लेकिन लोग हैं जो अपनी पुरानी मेमोरीज़ को कभी भुला नहीं पाते। उनको अभी भी एक होप है अंदर कि वो इंडिया जाएंगे और अपने जो पोजीशंस हैं उनको दोबारा से ले पाएंगे। फिर अब्बा जान की डेथ हो जाती है, जो कि ये शो करता है कि कोई भी चीज़ हमेशा के लिए नहीं होती, मैन इज़ मॉर्टल, और जो चेंजेस हैं उनको आप नहीं टाल सकते। जो सुरेंद्र के लेटर्स हैं वो आई ओपनर का काम करते हैं जाकिर के लिए, क्योंकि जाकिर लव शबीरा, लेकिन उन्होंने कभी एक्सप्रेस नहीं किया अपने लेटर्स के थ्रू, या फिर कभी ऐसा हालचाल ही पूछ ले कि भाई तुम कैसी हो, अकेली रह रही हो, तुम्हारा मन लग रहा है नहीं लग रहा है, तो वो सारी चीज़ें उन्होंने कुछ नहीं पूछा। जाकिर के जो थॉट्स हैं वो चेंजिंग ऑफ द नेचर उसके थ्रू रिप्रेजेंट किए गए कि कैसे जो पूरा सीज़न है वो चेंज हो रहा है। तो पूरा एक जो साइकिल रहता है ना लाइफ एंड डेथ का, उसको दिखाया गया है। फिर जो चैप्टर है वो एंड होता है with Zakir feeling a sense of resignation and acceptance कि सारी चीज़ें कितनी इम्परमानेंट है, कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं होती। फिर आता है हमारा last and final chapter, chapter number eleven, जहाँ पे जाकिर बताता है कि हर जगह वायलेंस, टेरर और हॉरर ही फैला हुआ है।
जाकिर सोचता है कि आखिर partition से किसको क्या मिला है, सिर्फ हर जगह violence, pain, despair, sorrow, murder, violence, tears, slogans, यही चीज़ें तो है ना। हमारी जो पूरी सिविलाइजेशन है उसको हिला के रख दिया है इस partition ने। बस लार्ज स्केल पर मर्डर्स ही होते जा रहे थे, एक्सपीरियंस ऑफ डेथ ही हर जगह फैला हुआ था। जाकिर का जो लास्ट एनकाउंटर रहता है नोवेल में वो रहता है burning down of a lot of buildings, मतलब कि पूरा डिस्ट्रक्शन है शहर में, हर जगह बस टेरर है, वायलेंस है, क्योस है, कहीं भी शांति का माहौल नहीं है। जो नॉवल जहाँ पे हर आदमी को वॉइस दिया गया था वॉर के टाइम पे, उसमें ही लास्ट में जो प्रोटैगनिस्ट हैं वो बिल्कुल शांत पड़ जाते हैं। इसी के साथ आपकी नॉवल कंप्लीट होती है। आई होप आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो उससे आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में या फिर ईमेल करके, जैसे भी। Okay, so I meet you in the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy, and don't forget to subscribe the channel, like the video and share it with your friends.